Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study practice set number 666 पर आ जाइए UPPCS के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला स्टेटमेंट, दूसरा स्टेटमेंट, तीसरा स्टेटमेंट, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। वॉरेन हेस्टिंग प्रथम गवर्नर जनरल थे जिन्होंने भारत में भारत में ब्रिटिश ढांचे पर आधारित एक नियमित पुलिस बल स्थापित किया। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 द्वारा कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई और भारतीय दंड संहिता वर्ष 1860 में लागू हुई। बताइए, वॉरेन हेस्टिंग नहीं बल्कि कॉर्नवालिस पहले गवर्नर जनरल थे जिन्होंने भारत में ब्रिटिश ढांचे पर आधारित एक नियमित पुलिस बल स्थापित किया। गलत है पहला स्टेटमेंट, कर दो एलिमिनेट, 2 और 3 आंसर हो जाएगा। तो देखिए रेगुलेटिंग एक्ट 1773 द्वारा कलकत्ता में, ठीक है, अगले ही वर्ष यानी 1774 में एक उच्चतम न्यायालय स्थापित किया गया। भारतीय दंड संहिता वर्ष 1860 में लागू की गई, जबकि लॉर्ड कॉर्नवालिस प्रथम गवर्नर जनरल थे जिन्होंने भारत में ब्रिटिश ढांचे पर आधारित एक नियमित पुलिस बल स्थापित किया और कॉर्नवालिस ने ही 1860 में दंड संहिता एवं वर्ष 1861 में पुलिस विभाग का गठन किया। तो पहला गलत है। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई? इंपॉर्टेंट है प्रश्न। बजट पर बहस करने की शक्ति बताइए किस अधिनियम में प्राप्त हुई? भारत परिषद अधिनियम 1892, इंडियन काउंसिल एक्ट 1892। तो 1892 के भारतीय परिषद अधिनियम ने विधान परिषद के कार्यों में वृद्धि की। इसके तहत बजट पर बहस करने की शक्ति दी गई, परंतु मतदार का अधिकार प्राप्त नहीं हुआ था। ठीक है, इस अधिनियम के तहत कार्यपालिका से प्रश्न पूछने की अनुमति दी गई, लेकिन पूरक प्रश्न पूछने की अनुमति, ठीक है, 1909 के भारत परिषद अधिनियम में ही मिली। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन से भारत में अंग्रेजी शिक्षा की नींव के लिए जिम्मेदार हैं? बताइए। 1813 का charter, general committee of public instruction 1823, प्राच्यवेद एवं आंग्लवेद विवाद। बताइए निम्नलिखित में से किन से भारत में अंग्रेजी शिक्षा की नींव पड़ी? 1813 का चार्टर करेक्ट है, general committee of public instruction 1823 भी सही है, प्राच्यवेद आंग्लवेद विवाद ये भी, तीनों के तीनों हो गए। 1 2 3 डी है इसका आंसर।
तो देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा प्राच्यवादी शिक्षा की प्रचलित प्रणाली को हतोत्साहित किया गया और पश्चिमी शिक्षा यानी अंग्रेजी भाषा को बढ़ावा दिया गया। 1813 के चार्टर में भारत में शिक्षा के प्रसार के लिए हर साल प्रतिवर्ष एक लाख रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया और 1823 में general committee of public instruction 1823 का गठन किया गया, ठीक है, जिसकी मुख्य जिम्मेदारी शिक्षा के लिए एक लाख रुपए देने की थी। और इसके उपरांत governor general Lord William Bentinck के कार्यकाल में 7 मार्च 1835 को लॉर्ड मैकाले के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर भारत में अंग्रेजी को उच्च शिक्षा का माध्यम घोषित किया गया। और भारत में आंग्ल शिक्षा के समर्थकों के अंतर्गत ट्रेविलियन लॉर्ड मैकाले एवं प्राच्यवादी शिक्षा के समर्थकों में जेम्स प्रिंसेप प्रमुख थे, याद रखना। ठीक है, भारत में आंग्ल शिक्षा यानी अंग्रेजी शिक्षा के समर्थकों के अंतर्गत ट्रेविलियन लॉर्ड मैकाले और प्राच्यवादी शिक्षा यानी देशी भाषा में शिक्षा के समर्थकों में जेम्स प्रिंसेप प्रमुख थे। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया? वही रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर। तो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट की धारा तेरह के तहत कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना का प्रावधान था, जिसके तहत सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में कलकत्ता के फोर्ट विलियम में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई और सर एलिजा इम्पे इसके प्रमुख, ठीक है, इसके मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस है नियुक्त किए गए। और अन्य तीन न्यायाधीश भी याद रखना, स्टीफन लिमेस्टर, रॉबर्ट चैम्बर्स और जॉन हाइट। यानी उस समय टोटल चार बंदे थे, एक सुप्रीम कोर्ट मतलब एक मुख्य न्यायाधीश और तीन जो है अन्य न्यायाधीश, टोटल चार बंदे। और वर्तमान स्थिति तैंतीस से भी ऊपर है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। भारत शासन अधिनियम 1935 द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसे प्रदान की गई थी? देखिए, भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां गवर्नर जनरल के पास थीं। तो 1935 के भारत सरकार अधिनियम शासन अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां गवर्नर जनरल को प्रदान की गई थी और 1935 का अधिनियम साइमन कमीशन की रिपोर्टों, तीनों गोलमेज सम्मेलनों का प्रतिवेदन एवं ब्रिटिश सरकार के श्वेत पत्र पर आधारित था।
और इसी 1935 के अधिनियम से वर्तमान संविधान में कम से कम 250 से ऊपर अनुच्छेद सम्मिलित किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। किस वर्ष सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा को वायसराय की कार्यकारी परिषद के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था? ये प्रश्न पूछना चाह रहा है कि निम्नलिखित में से वो कौन सा अधिनियम था जिसमें किसी भारतीय को वायसराय की कार्यकारी परिषद का सदस्य बनने का मौका मिला पहली बार? कौन सा अधिनियम था? वो था भारत परिषद अधिनियम 1909, यानी मार्ले मिंटो अधिनियम भी बोलते हैं 1909 को, और 1919 को बोलते हैं मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड। तो यहाँ उत्तर क्या है? Option number B. तो भारत परिषद अधिनियम 1909 यानी मार्ले मिंटो सुधार के तहत पहली बार किसी भारतीय को वायसराय और गवर्नर जनरल की कार्यपालिका परिषद के साथ एसोसिएशन बनाने का प्रावधान किया गया, उसको मौका मिला। और इसके अंतर्गत वो कौन भारतीय था? सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, ठीक है, जिनको मौका मिला वायसराय की कार्यपालिका परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य बनने का, और इनको उसमें जो है विधि सदस्य नियुक्त किया गया था। चलिए तो क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। गवर्नर जनरल द्वारा 1834 में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में एक विधि आयोग का गठन किया गया था, उसका कार्य क्या था बताइए? क्या कार्य था? विधि आयोग है तो क्या कार्य कर सकता है वो? सेना में सुधार करना या सती प्रथा का उन्मूलन करना, विधियों का संहिताकरण करना या स्थायी राजस्व समझौता करना? विधियों का संहिताकरण करना। तो विधियों के संहिताकरण के लिए governor general Lord William Bentinck के द्वारा एक चार सदस्यीय विधि आयोग का गठन किया गया, जिसका अध्यक्ष लॉर्ड मैकाले को नियुक्त किया गया था। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। इनमें से किस अधिनियम ने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी को अपने राजस्व एवं सैन्य मामलों की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देने के लिए अनिवार्य कर दिया? कौन सा अधिनियम था वो? रेगुलेटिंग एक्ट 1773 या पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी या भारत शासन अधिनियम 1858 या फिर भारत परिषद अधिनियम 1861। नीचे वाले दोनों में से कोई नहीं है, बताइए ऊपर में से कौन सा है। पहले यह रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर। तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत ही ब्रिटिश सरकार का कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के माध्यम से कंपनी पर नियंत्रण सशक्त हो गया और ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए भारत में अपने राजस्व कॉमा नागरिक व सैन्य मामलों की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। भारतीय संवैधानिक विकास के संदर्भ में द्वैध शासन यानी डायरेक्की सिद्धांत किसे निर्दिष्ट करता है? बताइए। केंद्रीय विधानमंडल का दो सदनों में विभाजन या दो सरकारों अर्थात केंद्रीय और राज्य सरकारों का शुरू किया जाना या दो शासक समोच्च एक लंदन में दूसरा दिल्ली में होना या प्रांतों के प्रत्यायोजित विषयों का दो प्रवर्गों में विभाजन।
यही है डी, प्रांतों के प्रत्यायोजित विषयों का दो प्रवर्गों में विभाजन। तो भारत शासन अधिनियम 1919 के द्वारा भारतीय संवैधानिक विकास के संदर्भ में द्वैत शासन की स्थापना की गई। इसके द्वारा केंद्रीय और प्रांतीय विषयों की सूची की पहचान करके उन्हें जो है अलग करके राज्यों पर केंद्रीय नियंत्रण कम किया गया। इसने जो है प्रांतीय विषयों को पुनः दो वर्गों में, सॉरी भागों में विभाजित किया, हस्तांतरित विषय और आरक्षित विषय। जो हस्तांतरित विषय थे, ठीक है, उन पर जो है गवर्नर का शासन होता था और इस कार्य में वह विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी मंत्रियों की सहायता लेता था। जो आरक्षित विषय थे, आरक्षित विषयों पर गवर्नर कार्यपालिका परिषद की सहायता से शासन करता था, जो विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी नहीं थी। याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन इनमें से किसमें उल्लेखित योजना पर आधारित है? केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन यह है भारत सरकार अधिनियम 1935, ऑप्शन नंबर सी। तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के परिसंघीय उपबंध केंद्र सरकार और प्रांतों के बीच वस्तुतः लागू किए गए और संविधान में वर्णित संघ एवं राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन भी इसी आधार पर है वर्तमान में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस में अंतर्विष्ट अनुदेश प्रपत्र को वर्ष 1950 में भारत के संविधान में किस रूप में समाविष्ट किया गया, बताइए। मूल अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व या फिर राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार या भारत सरकार के कार्य का संचालन। ऑप्शन नंबर डी है भारत सरकार के कार्य का संचालन। तो भारत सरकार अधिनियम 1935 में अंतर्विष्ट अनुदेश प्रपत्र को वर्ष 1950 में भारत के संविधान में भारत सरकार के कार्य का संचालन, ठीक है, के रूप में समाविष्ट किया गया और भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत केंद्र में द्वैत शासन को लागू कर दिया गया। इसके तहत अखिल भारतीय संघ की स्थापना का प्रस्ताव था। इसके अतिरिक्त इस अधिनियम के द्वारा, मतलब 1935 के अधिनियम के द्वारा संघ की इकाइयों के आपसी विवाद, ठीक है, केंद्र तथा इकाइयों के मध्य के विवाद के निपटारे के लिए एक संघीय न्यायालय की स्थापना की व्यवस्था की गई। और क्या क्या किया गया? सत्ता को केंद्रीय, प्रांतीय एवं समवर्ती केंद्रीय प्रांतीय एवं समवर्ती, ठीक है, समवर्ती सूची, समवर्ती गलत लिखा है, ठीक है, इस तरह से होगा, या तो बिंदु लगेगा या फिर आधा माह, ठीक है। तीन सूचियों में विभाजित किया गया और अवशिष्ट शक्तियाँ जो हैं वो गवर्नर जनरल के पास थीं। सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति का विस्तार किया गया और नियंत्रण एवं महालेखाकार के पद का सृजन किया गया और रिजर्व बैंक की स्थापना की गई। स्टेटमेंट बनाकर पूछ लेता है, ठीक है। संघीय न्यायालय की स्थापना, प्रांतीय स्वायत्तता, नियंत्रक एवं महालेखाकार के पद का सृजन, रिजर्व बैंक की स्थापना, अवशिष्ट शक्तियां गवर्नर जनरल के पास, किससे संबंधित? 1935 के अधिनियम से संबंधित। क्वेश्चन नंबर 12 पर आ जाइए। किस चार्टर एक्ट के द्वारा ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत के साथ व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया था? यानी एक तरह से आधा, तो ये था 1813 का चार्टर, और पूरा ही समाप्त कर दिया, एकाधिकार भी चला गया वो 1833 के चार्टर में। तो 1813 के चार्टर अधिनियम के माध्यम से ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत के साथ व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया। जबकि 20 वर्ष के बाद एक एक चार्टर के बीच में 20-20 साल का गैप था। 1833 के चार्टर अधिनियम द्वारा कंपनी के समस्त व्यापारिक कार्य समाप्त कर दिए गए तथा भविष्य में कंपनी को केवल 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 राजनीतिक कार्य करने की ही शक्ति प्राप्त थी, बस। क्वेश्चन नंबर 13 पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, प्रश्न पूछे जाने के तरीके अलग अलग। यहाँ यह भी पूछ सकता था भारत शासन अधिनियम 1935 में, ठीक है, लेकिन पूछा क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। तो प्रांतीय सुशा-, प्रांतीय सुशासन का उपबंध था, एक संघीय न्यायालय की स्थापना का उपबंध था, केंद्र में अखिल भारतीय संघ की स्थापना का उपबंध था। तो ये तो सब ऊपर एक्सप्लेनेशन में देखा हमने 1935 का अधिनियम में सभी तो था ये, ठीक है। इसके अलावा देखा जाए तो रिजर्व बैंक की स्थापना का भी प्रावधान था, 123 डी। तो वर्ष 1935 के भारत सरकार अधिनियम के द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन समाप्त करके प्रांतीय स्वायत्तता स्थापित की गई। इस अधिनियम के अंतर्गत एक संघीय न्यायालय की स्थापना की गई और केंद्र में अखिल भारतीय संघ का उपबंध किया गया, ठीक है। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई। क्वेश्चन नंबर 14 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किन कारणों के अंतर्गत अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने 7 प्रांतों से सामूहिक त्यागपत्र दे दिया था? तो स्टेटमेंट है, कौन कौन से वो कारण थे? कांग्रेस की सहमति के बिना भारत को द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल किया जाना और कांग्रेस के युद्ध के उद्देश्य की घोषणा, ठीक है, तथा युद्ध के उपरांत भी भारत की स्वतंत्रता की मांग की उपेक्षा करना।
ठीक है, मतलब युद्ध के बाद भी अगर भारत शामिल हो जाता है तो पूर्ण स्वतंत्रता नहीं दी जाएगी भारत को। बिल्कुल ये दोनों ही थे। ठीक है, सी है इसका आंसर। तो भारत शासन अधिनियम 1935 के अधीन फरवरी 1937 में विधानमंडल के चुनाव संपन्न हुए, जिनमें कांग्रेस को पाँच प्रांतों मद्रास, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रांत और संयुक्त प्रांत में पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ। इसके अतिरिक्त बम्बई प्रांत में कांग्रेस सबसे बड़े दल के रूप में उभरी और सरकार बनाई उसने, और कांग्रेस ने पश्चिमोत्तर सीमांत प्रांत एवं असम में गठबंधन की सरकार बनाई। इसके उपरांत लगभग 28 महीने तक शासन में रहने के बाद अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सात प्रांतों में सामूहिक त्यागपत्र दे दिया, जिसका मुख्य कारण था कांग्रेस की सहमति के बिना भारत को दूसरे विश्व युद्ध में शामिल कर लेना और युद्ध की घोषणा कर देना तथा युद्ध के उपरांत भी भारत की स्वतंत्रता की मांग की उपेक्षा करना। मतलब शामिल होने के बाद भी पूर्ण स्वतंत्रता नहीं भारत को, भारत ने नकार दिया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। अंतिम प्रश्न और प्रश्न क्या है? भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के अनुसार भारत का प्रथम वायसराय किसे नियुक्त किया गया? मतलब गवर्नर जनरल का पद समाप्त कर दिया गया है। ठीक है, महारानी की उद्घोषणा हो गई है और ये उत्तर है इसका लॉर्ड कैनिंग। तो भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा गवर्नर जनरल के पद को प्रतिस्थापित करके वायसराय में परिवर्तित कर दिया गया। इसके तहत लॉर्ड कैनिंग बने भारत के अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय। यही थे जिन्होंने महारानी का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर सुनाया था। तो ये इनको मॉडर्न हिस्ट्री के तो नहीं, Polity के प्रश्न ही कहेंगे, क्योंकि लक्ष्मीकांत का पहला जो टॉपिक है वो यही है। ठीक है, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।